राधे राधे दोस्तों, कार्तिक के महीना समाप्ति की ओर चल रहा है। लास्ट दिन हमें मनानी है कार्तिक पूर्णिमा और उससे ठीक एक दिन पहले आता है वैकुंठ चतुर्दशी। बहुत ही पावन दिन है। पूजा हमें भगवान शिव जी और नारायण जी के एक साथ करनी है। समय रहेगा मध्य रात्रि से लेकर ब्रह्म मुहूर्त यानी कि रात के 12 बजे के बाद से सवेरे 4 बजे के बीच में। तो ये बहुत ही पावन दिन है। हमें इस दिन पूजा कैसे करनी है इसकी वीडियो चैनल पर ऑलरेडी आ चुकी है, जरूर चेक कर लीजिएगा। आज इस वीडियो में हम बताएंगे कि दीपदान हमें कब और कहाँ करनी है। वैकुंठ चतुर्दशी के दिन रात के 12 बजे से लेकर सवेरे 4 बजे यानी कि ब्रह्म मुहूर्त तक आप कभी भी दीपदान कर सकते हैं। मिनिमम 14 दीप का दान किया जाता है और आप चाहे तो इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। दीपक में आप तिल का तेल या घी का दीपक प्रज्वलित कर सकते हैं। आंवला, आटा या मिट्टी का दीपदान कर सकते हैं। तो हम आंवले का भी दीपदान कर सकते हैं 14, या आटे से बना लीजिए 14 दिया, या तो फिर मिट्टी का भी 14 दिया बनाकर दीपदान करें। तो अब देख लेते हैं हम दीपदान कहाँ कहाँ करेंगे। सबसे पहले आज विष्णु जी और भगवान शिव जी की पूजा होती है एक साथ। तो सबसे पहला दीपक जो है हम विष्णु जी और शिव जी के लिए जलाएंगे। तो पहला दीप हमें उन्हें समर्पित करेंगे। इसके बाद हमें दूसरा दीपदान करना है। दूसरा दीपदान हमें गौशाला में करना चाहिए, लेकिन इतने रात को गौशाला जाके दीपदान करना सबके संभव नहीं है। जिनके घर में गौ माता है वो कर सकते हैं, जिनके नहीं है वो अपने मंदिर में गौ माता के सामने एक दीपदान कर सकते हैं। गौ माता को दीपदान करना 33 कोटि देवी देवता को दीपदान करने के समान माना जाता है। और तीसरा दीपदान आप अपने इष्ट देव को कर सकते हैं। कोई भी देवी देवता जो भी आपके इष्ट देव है उनके नाम पे एक दीपदान आपको जरूर करनी चाहिए। चौथा दीपदान हम करेंगे आकाश दीपदान। आकाश दीपदान जरूर करना चाहिए क्योंकि मोक्ष लाभ की जो पथ होता है, जो रास्ता होता है, वो आलोकित होता है आकाश दीपदान के माध्यम से। हमें एक आकाश दीपदान जरूर करना चाहिए। पांचवा दीपदान हम करेंगे आंवले के पेड़ पे। थोड़े दिन पहले ही हमने आंवले का बड़े ही धूमधाम से पूजन किया है। अगर आपके घर में आंवले का पेड़ है या कोई भी देव वृक्ष है, आप उनके नीचे दीपदान जरूर करें। जैसे मैंने यहाँ पे पांचवा दीपदान आंवले के पेड़ पे, छठा दीपदान केले के पेड़ में किया है। इसी तरह से आपके घर में अगर शमी के वृक्ष है, बेल वृक्ष है, या तो फिर आ, कोई भी देव वृक्ष है, वट है, आपने अगर पीपल का वृक्ष लगा के रखा है कार्तिक महीने के लिए, तो आप उन पे भी दीपदान कर सकते हैं। इसी तरह से 2-3 दिया का दीपदान हमारा हो जाता है। तो मैंने यहाँ पे 7 दीपदान यहाँ हो जाता है। आठवें दीपदान जो होता है ये हम अपने पानी जहाँ पे स्टोर करते हैं पीने के लिए, वहाँ पे एक दीपदान करना चाहिए। एक्चुअली ये क्या होता है, नदी किनारे या किसी पुण्य स्थल में दीपदान का समान माना जाता है। अब क्योंकि शहर में हम रहते हैं या हमेशा जहाँ रहते हैं वहाँ से नदी किनारे रात को जाना संभव नहीं हो पाता है, तो आप पीने के पानी जहाँ पे स्टोर करते हो वहाँ पे एक दीपदान आप कर सकते हैं रात की 12 बजे के बाद।
और फिर नौवां दीपदान और दसवां दीपदान जो हमें करनी है अपनी दहलीज में करनी है। दहलीज में कम से कम दो दीपक आपको दोनों तरफ जलानी चाहिए आज के दिन। और दहलीज से बुरी शक्ति, अच्छी शक्ति सभी चीज़ें आती है। दीपदान रहेगा, दहलीज सजा हुआ रहेगा तो माता लक्ष्मी की प्रवेश हमेशा ही होता है। दहलीज के ऊपर बहुत हमें जोर देना चाहिए, और क्योंकि जोर इन द सेंस बहुत हमें पूजा पार्वण और साफ सुथरा सुंदर बना के रखना चाहिए ताकि माता लक्ष्मी की प्रवेश हो। इसके बाद देखिए ग्यारह नंबर दीपदान और बारह नंबर दीपदान आप अपने घर के आंगन में खुले स्थान में कीजिएगा। मेरे यहाँ पे कोई आंगन नहीं है तो मेरे दोनों तरफ जो बालकनी है मैं उसी में दीपदान कर लेती हूँ। तो यहाँ पे बारह नंबर दीपक मैंने यहाँ जला दिया, आप चाहे तो ज़्यादा भी जला सकते हैं। और और लास्ट के दो दीप आपको अपनी छत पर चलाना चाहिए जो एकदम आसमान के बिल्कुल नीचे होता है। छत पे भी आप दो तीन दीपदान कर सकते हैं। और अगर छत नहीं है तो फिर अपने मंदिर में कर सकते हैं और अपने बालकनी में कर सकते हैं। किसी भी खिड़की से जब चंद्रमा जहाँ से दिखाई देते हैं वहाँ पर भी कर सकते हैं। और तुलसी में आपको एक दीपदान जरूर करनी चाहिए, क्योंकि तुलसी का दीपदान यहाँ पे मैंने अलग से इसलिए नहीं बताया क्योंकि तुलसी का दीपदान जो होता है पूरे कार्तिक के महीने का नियम होता है। पूरे कार्तिक के महीने में हमें तुलसी में दीपदान जरूर करनी चाहिए। तो तुलसी के दीपदान तो आप चौदह दीपदान करें या ना करें, आपको तुलसी दीपदान जरूर करनी चाहिए। ये कार्तिक के महीने में अति अवश्य ही करनी चाहिए। तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसे लगा जरूर बताना। वीडियो में अगर कुछ भी अच्छा लगा तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।